नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं टीवी थर्ड इंडिया और मैं हूं आपके साथ राजदीप तोमर। हाथरस के मीतई स्थित भुसके नगला बाईपास पर एक भीषण सड़क हादसा हुआ है, जिसमें पंद्रह लोगों की जान चली गई है। ये सड़क हादसा बस एवं लोडर में हुआ, यानी कि मैक्स गाड़ी में हुआ। आपको बता दें, रोडवेज जनरथ बस और मैक्स गाड़ी में हुई टक्कर, मैक्स सवार महिला पुरुष सहित पंद्रह लोगों की मौत हुई है। लगभग इतने ही लोग गंभीर रूप से घायल हैं। मौके पर दुर्घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों ने घायलों को जिला अस्पताल पहुंचाया, जहां से गंभीर लोगों को डॉक्टरों ने अलीगढ़ रेफर कर दिया है। वहीं सासनी थाना क्षेत्र के मुकुंद खेड़ा से एक कार्यक्रम से आगरा जिले के खंदौली स्थित गाँव सैमला जा रहे थे ये सारे लोग। दुर्घटना की सूचना पर मंडलायुक्त चैत्रा बी, आईजी जोन शलभ माथुर, हाथरस जिलाधिकारी व हाथरस पुलिस अधीक्षक सहित नगर पालिका अध्यक्ष श्वेता चौधरी, कांग्रेस जिलाध्यक्ष चन्द्र गुप्त विक्रमादित्य, आशीष शर्मा, चिरागवीर उपाध्याय, लल्लन बाबू एडवोकेट सहित बीजेपी के तमाम नेता पहुंचे और जिला अस्पताल में जाना घायलों का हाल। इस पूरी घटना पर पीएम नरेंद्र मोदी सहित मुख्यमंत्री कार्यालय, देश के राष्ट्रपति द्वारा एक्स पर ट्वीट लिखकर शोक संवेदना व्यक्त की गई है।
सुखी गुप्ता आप वहाँ से मौके से गुजर रहे थे आगे कैसे हुआ ये हादसा?
हाँ मैं आगरा से आ रहा था। ये मैक्स ओवरटेक की वजह से सामने से आयसर मेट्रो वो आ रही थी आयसर टैंकर।
हम्म।
उस पर डिसकंट्रोल होके पीछे एसी बस ने इसमें टक्कर मारी।
एसी बस थी रोडवेज थी जब थी।
एसी बस जनरथ बस थी आगरा से अलीगढ़ वाली।
मैक्स ने टक्कर मार दी है।
बस ने मैक्स में मारी पीछे से लेफ्ट हैंड साइड से।
बस ने।
मैक्स में कितने लोग थे?
मैक्स में करीबन तीस से पैंतीस लोग।
पैंतीस लोग थे। कहाँ से आ रहे थे?
मैं तो आगरा से आ रहा था मैक्स ये सादाबाद से देखी थी मैंने।
ये एक्सीडेंट कहाँ पर हुआ ये?
ये कोटा का पूरा बाईपास।
पुष्टि हो पाई है?
अभी तक जो कंफर्म डेथ की संख्या है पंद्रह।
पंद्रह। इनमें कुल बच्चे कितने कितने महिलाएं कितने पुरुष हैं कुछ जानकारी हो पाई है?
सात पुरुष, चार महिला, चार बच्चे।
किस किस में एक्सीडेंट हुआ है ये? किस किस वाहनों कितने वाहनों कौन कौन से वाहन में ये एक्सीडेंट हुआ है?
रोडवेज की बस की और एक टाटा मैजिक।
आमने सामने की
ये बारिश के कारण जो फिसलन हुई है, इसमें सड़क में कीचड़ हो सकता है या तेल हो सकती है, उसमें की वजह से बारिश के कारण ये घटना प्रथम दृष्टया प्रतीत हो रही है कि घटी हुई है।
तो कुल घायल कितने हैं?
घायल में अभी यहाँ पे ग्यारह लोग हैं, आठ लोग जो थोड़ा सा उच्चतर इलाज के लिए अलीगढ़ रेफर किया गया जेएनएमसी।
मृतकों के परिवार को कोई आर्थिक सहायता राशि की
अभी विस्तृत जांच जब रिपोर्ट जाएगी उसके पश्चात इसके बारे में।
देखिए भैया, आपके टीवी थर्टी के माध्यम से मैं लोगों को बताना चाहती हूँ कि मैं तो ऑल ऑफ सडन ही अचानक बाहर थी, आउट ऑफ स्टेशन थी, लेकिन मुझे मालूम पड़ा तो रुका नहीं गया। हमारे पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारियों ने सूचना दी और फेसबुक के माध्यम से मालूम पड़ा एक ही परिवार के लोग खत्म हो गए हैं इसमें, जो मीतई के पास हादसा हुआ है, खेड़ा कोई गांव है खंदौली के पास, वहाँ के ये लोग रहने वाले हैं। मीतई के पास मेटाडोर और उसका टैंकर का एक्सीडेंट हुआ जिससे ये लोग खत्म हुए। ज़्यादा जानकारी मुझे नहीं है, लेकिन जो भी हुआ बहुत ही विक्षिप्त और कहते हैं बहुत ही संवेदना मेरी पूरे परिवार के साथ है, सभी लोगों के साथ है। जो कुछ हम अच्छा कर सकेंगे हॉस्पिटल के माध्यम से, वो हम पूरी कोशिश करेंगे करने की।
आपने अभी पीड़ित परिवार की महिलाओं से भी बातचीत करने का प्रयास किया था, क्या कुछ बातचीत?
वो वो महिला विशेष रूप से परेशान है मानसिक रूप से, क्योंकि उनके परिवार के मोस्टली लोग शायद चले गए हैं, उनकी बेटी दामाद खत्म हो गए हैं, तो वो बहुत दुखी हैं। तो वाकई बहुत ही मार्मिक दृश्य है जो देख भी नहीं सकते हैं। तो मैं वाकई पीड़ित परिवार के साथ हूँ, मेरी पूरी शोक संवेदनाएँ उनके साथ हैं, उनके परिवार के साथ हैं, जो लोग एक्सीडेंटल हैं और जो लोग इस समय नहीं रहे इस दुनिया में उनके साथ।
अभी एक घंटे पहले हमें सूचना मिली थी कि हाथरस में बड़ा हादसा हो गया है। बाईपास पर दुर्घटना हुई है, बस में और लोडर वाहन में एक्सीडेंट हुआ है और उसमें काफ़ी कैजुअल्टियाँ हुई हैं। अभी यहाँ बताया कि लगभग पंद्रह सोलह कैजुअल्टियाँ हो गई हैं। तो यहाँ पर हम लोग, हमारी पार्टी के नेता लल्लन बाबू एडवोकेट और हमारे युवा नेता समाजसेवी बंटी भाई इधर सभी को देख, घायलों को देखने आए हैं। जानकारी हुई है कि मुकुंद खेड़ा में एक कार्यक्रम से होकर के वापस आ रहे थे और खंदौली के पास शैमरा गाँव पड़ता है, वहाँ के ये निवासी हैं। तो रास्ते में इनसे एक्सीडेंट हुआ है मीतई के पास और बहुत बड़ा हादसा है। और हमारी पार्टी, समाजवादी पार्टी की तरफ से जो है पूरा दुख प्रकट करते हैं। और हाथरस में ये पहला हादसा नहीं है, हाथरस में आए दिन हादसा होते रहते हैं। इन पर रोकथाम के लिए अभी कोई ठोस उपाय नहीं है। अभी कुछ दिन पहले भी हादसा हुआ था सिकंदर राव में, एक सौ बाईस तेईस लोग ख़त्म हुए थे। उसमें भी हम लोगों ने बढ़ चढ़ के भाग लिया था और उन लोगों को जितना हो सकता है उनको बचाने का प्रयास किया था। हमारी पार्टी ने भी आर्थिक मदद की थी और ये बहुत बड़ा हादसा है। हमने हमने अपनी पार्टी के नेताओं को अवगत करा दिया है और जल्दी ही कोई न कोई इनको, इनके बारे में सूचना हमें अवश्य मिलेगी। और मैं सरकार से मांग करता हूँ कि इन जो मृतक हैं हमारे, जो हमारे बीच में नहीं रहे, इनके परिवारों को कम से कम पचास पचास लाख रुपए का मुआवजा दिया जाए और एक एक व्यक्ति को नौकरी दी जाए, जिससे कि इनका परिवार चल सके और इन परिवार, इनका जीवन सुखमय हो सके।
ये बता रहे हैं सेमरा खंदौली के नज़दीक सेमरा गाँव है। एक ही परिवार के ये सब लोग कहीं तेरहवीं में से प्रसादी लेकर आ रहे थे। वहाँ रास्ते में अपने बाईपास पर ये हादसा हुआ है। बहुत दुखद हादसा है हाथरस के लिए और हाथरस में जो लगातार घटनाएँ हो रही हैं वो कहीं ना कहीं आज पूरा हाथरस अफसोस कर रहा है और कष्ट जाहिर कर रहा है। हर के दिल में ये एक, चूँकि अभी एक बहुत बड़ा हादसा हुआ सिकंदर राव में, फिर ये हादसा और एक ही परिवार के पंद्रह लोगों का निधन होना और पंद्रह से अधिक लोगों का घायल होना, ये वास्तव में बहुत दर्द भरी घटना है और कांग्रेस पार्टी के सभी साथी पूरी मदद के लिए तैयार हैं।
रोडवेज की बस से।
इस दुखी घड़ी में हम ये चाहते हैं कि हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री इन परिवारों को, जैसा कि मेरे मित्र भाई राय जी ने कहा है, पचास पचास लाख रुपए का मुआवजा, एक सरकारी नौकरी की हम मांग रखते हैं और जो बन सकेगा हमारी पार्टी से, हमने पार्टी के मुखिया जी को अपने को अवगत करा दिया है कि इस घटना से संबंधित जो हो सकता है वो पार्टी की तरफ से भी मदद करने की कोशिश की जाए।
घटना दुर्भाग्यपूर्ण है। सभी सामाजिक संगठनों के लोग, सभी पार्टियों के लोग अपनी संवेदना व्यक्त कर रहे हैं। प्रधानमंत्री जी ने घोषणा कर दी है दो दो लाख रुपए मुआवजा की, ट्वीट किया, संवेदना व्यक्त की है। मेरी संवेदनाएं हैं। हाथरस के अधिकारी सब लगे हुए हैं। हम लोग सभी सामाजिक संगठनों के लोग, पार्टियों के लोग अपने अपने तरीके से मदद कर रहे हैं। ईश्वर इनको ऐसे समय में शक्ति प्रदान करे। परिवार के प्रति हम लोगों की संवेदनाएं हैं। हम लोगों की उत्तर प्रदेश सरकार से, योगी जी से ये मांग है कि इनको मुआवजा दिया जाए, इनके बच्चों के लिए नौकरी की या जो भी व्यवस्था हो सकती है वो की जाए, जिससे इनका पालन पोषण अच्छे से हो सके, क्योंकि घटना बहुत दुखद है। हाथरस के लोगों को बहुत कष्ट।
TV30 इंडिया की टीम लगातार यहाँ पे मौजूद है और आपको सीधे अपडेट देती रहेगी।